दोस्तों, Punjab में किसान सोलर पावर्ड ट्यूबवेल्स लगवा रहे हैं, जिनकी कॉस्ट डेढ़ लाख से ढाई लाख के आसपास पड़ रही है। इससे तीन से लेकर साढ़े सात एचपी तक की मोटर इजीली चल रही हैं और ये बिना सब्सिडी का सिस्टम है। बिना सब्सिडी का होने के बावजूद भी किसानों को ये फ़ायदेमंद लग रहा है। दरअसल Punjab में सबसे ज़्यादा खेती चावल और गेहूं की होती है और चावल के मामले में आपको पता है सबसे ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट होती है। अब Punjab में कुछ जगहें ऐसी भी हैं जिनको डार्क जोन घोषित कर दिया गया है। डार्क जोन का मतलब है कि सरफेस वाटर उन जगहों पर ख़त्म हो चुका है और जो ग्राउंड वाटर है उसका लेवल बहुत ज़्यादा नीचे गिर चुका है। कहा जाता है कि कुछ साल पहले Punjab में 10 से 15 एकड़ ज़मीन के लिए एक tubewell काफ़ी होती थी और लगभग 200 फीट नीचे से उनको पानी मिल जाता था, लेकिन आज की डेट में उन्हें 2 से 3 tubewell लगवानी पड़ती है और जो पानी का स्तर है वो गिर के 500 से 600 फीट पहुंच चुका है। इन ट्यूबवेल्स को चलाने के दो तरीके हैं, या तो इनको ग्रिड पावर से चलाया जा सकता है या फिर डीजल जनरेटर की मदद से। ग्रिड पावर से किसान चलाना चाहते हैं, लेकिन उनका कहना है कि उनके एरिया में ज़्यादातर दिन के टाइम लाइट नहीं आती, रात के टाइम लाइट आती है और रात के टाइम tubewell चलाकर खेत में रहना सेफ्टी के हिसाब से ठीक नहीं है, क्योंकि रात के टाइम जानवर भी रहते हैं। बिजली विभाग का कहना है कि उनके पास काफ़ी ज़्यादा डिमांड होती है रेजिडेंशियल सेक्टर की तरफ से भी, कमर्शियल सेक्टर की तरफ से भी और एग्रीकल्चरल सेक्टर की तरफ से भी, और वो प्रेफरेंस देते हैं रेजिडेंशियल और कमर्शियल सेक्टर को, क्योंकि जो एग्रीकल्चरल सेक्टर है उनकी जो इलेक्ट्रिसिटी होती है वो काफ़ी मामलों में फ्री इलेक्ट्रिसिटी भी होती है और अगर फ्री नहीं होती तो वो सब्सिडाइज्ड इलेक्ट्रिसिटी होती है। ऐसे में किसानों के पास दूसरा ऑप्शन आ जाता है डीजल जनरेटर का। डीजल जनरेटर की कॉस्ट पिछले कुछ सालों में काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। किसानों का कहना है कि अगर वो एक घंटे डीजल जनरेटर से tubewell चलाते हैं तो उसकी कॉस्ट लगभग डेढ़ सौ रुपये के आसपास पड़ती है और चावल जैसी फसल के लिए उनको लगभग आठ घंटे tubewell चलानी पड़ती है, जिसका एक दिन का खर्चा ही बारह सौ रुपये के आसपास पड़ता है। पिछले सीजन तक सिर्फ दो से तीन किसानों ने ही tubewell चलाने के लिए solar panels इंस्टॉल करवाए थे, लेकिन उनको देखा देखी लगभग चालीस से पचास किसानों ने ऐसा करने का फैसला किया है। अब आप में से कुछ लोग कहेंगे कि अगर चावल की फसल में इतने ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट होती है वो दूसरी फसल की खेती क्यों नहीं करते। इसका एक रीज़न है। रीज़न ये है कि गवर्नमेंट की तरफ से किसानों को सपोर्ट रहता है अगर वो गेहूं और चावल जैसी फसल की खेती करते हैं तो गवर्नमेंट डायरेक्ट किसानों से ये फसल खरीद लेती है, लेकिन अगर वो दूसरी सब्जियों की खेती करते हैं तो उसमें गवर्नमेंट का कोई सपोर्ट नहीं है। कुछ किसानों ने ये कोशिश भी करी थी कि वो गवर्नमेंट सपोर्ट के बिना ही दूसरी सब्जियों की खेती करें और चावल वाली खेती से बचें, क्योंकि उसमें ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट होती है। उन्होंने एक दो सीज़न ऐसा करने का ट्राई भी किया, लेकिन उसमें उन्हें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ, क्योंकि दूसरी जो सब्जियां होती हैं उनकी फसल के दाम उनको ठीक-ठाक नहीं मिल पाते। आपको बता दूं कि सितंबर 2021 में एक बुकलेट रिलीज हुई थी एमएनआरई की तरफ से। बुकलेट का नाम था PM Kusum a new green revolution. इसमें बताया गया था कि इंडिया में करंटली तीन करोड़ एग्रीकल्चरल पंप हैं, जिनमें से 80 लाख, जो कि तीन करोड़ का 26.5% बैठता है, इतना परसेंटेज डीजल पंप्स का है।